नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। कर्म और भाग्य यदि समानांतर चले तो इंसान रंग से राजा भी बन सकता है। कभी-कभी आप परिश्रम करते हैं, कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं, फिर भी आपको सफलता हाथ नहीं लगती है। परिश्रम के साथ साथ, आपके कोशिश के साथ साथ अगर आपका भाग्य साथ देना शुरू कर दे तो सफलता तुरंत हाथ लग जाती है। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे परिश्रम के बाद अगर सफलता ना मिले तो क्या करना है आपको, ताकि भाग्य भी आपका साथ देना शुरू कर दे और सफलता तुरंत हाथ लग जाए। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर ले तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। भगवान कृष्ण ने रणभूमि में अर्जुन को ब्रह्म ज्ञान देते हुए कहा था, हे अर्जुन, कर्म करो, फल की इच्छा ना करो। वास्तविकता में हमारे कर्म ही हमारे भाग्य का निर्धारण करते हैं। यह एक ही सिक्के के दो पहलुओं की तरह है। कर्म करते हुए हमें भाग्य के महत्व को नकारना नहीं चाहिए, भाग्य के महत्व को भी समझना चाहिए। कर्म और भाग्य यदि समानांतर चले तो इंसान रंग से राजा भी बन सकता है। कई बार ऐसा होता है कि अथक परिश्रम करने के बावजूद भाग्य आपका साथ नहीं देता है, जिस कारण आपको मन मुताबिक सफलता नहीं हासिल कर पाते हैं आप। लेकिन अगर आप अपने भाग्य को चमकाना चाहते हैं तो अपनाए ज्योतिष के ये नियम और बन जाए मुकद्दर का सिकंदर। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे अगर भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है तो क्या खास उपाय करके आप अपने भाग्य को भी अपने पक्ष में कर सकते हैं और मेहनत और भाग्य एक साथ हो जाए तो सफलता आपकी चरण चूमेगी। पहली बात, पक्षियों को दाना। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक यदि आप प्रतिदिन पक्षियों को दाना डालते हैं तो इससे आपके जीवन में खुशहाली आती है और अशुभ ग्रहों का नकारात्मक प्रभाव भी नहीं रहता है। ऐसा करने से आपका मन शांत रहता है और भाग्य आपका साथ देता है। साथ ही स्नान के बाद भगवान के दर्शन भी आपको करने चाहिए। दान, दान का सबसे बहुत बड़ा महत्व होता है। अगर आप गुप्त दान करते हैं तो ये तो अति महत्वपूर्ण होता है। दान करने से घर में कभी खाने पीने की कमी नहीं होती। अतः हर शुक्रवार जरूरतमंदों को चावल दान करें, साथ ही मां लक्ष्मी की पूजा करें। ऐसा करने से आपके जीवन में शुक्र और चंद्र ग्रह का अच्छा प्रभाव पड़ेगा, जिस कारण आपके घर में सुख समृद्धि का वास होगा। हनुमान चालीसा आप भी जानते होंगे, मैं भी जानता हूं। हनुमान चालीसा और भगवान हनुमान इस कलयुग के प्रत्यक्ष देवता है। हनुमान उपासना करने से आपकी जिंदगी की कई समस्याएं खत्म हो जाती है। तो प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। ऐसा करने से आपका भाग उदित होगा और आपके शत्रु भी पराजित हो जाएंगे। आपके जितने भी काम लंबित हैं एक एक करके वो भी पूरा हो जाएंगे।
भगवान विष्णु की पूजा अर्चना। देखिए, भगवान शिव और भगवान विष्णु तारक ब्रह्म है, तो बृहस्पतिवार के दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करनी चाहिए। इसके बाद भगवान के सामने अपने परेशानियों को मनन करते हुए उनके चरणों में अपनी तकलीफ रख दें और उसे दूर करने के लिए भगवान विष्णु से प्रार्थना करें। गौ माता को हल्दी लगी आलू खिलाइए और पीले रंग का सामान भी उस दिन आप दान करें। ऐसा करने से आपका भाग्योदय होगा और आपके कारोबार में आ रही दिक्कतें हल हो जाएगी। शनि पूजा। शनिवार का दिन शनि भगवान का माना जाता है। इस दिन आपको काले अथवा नीले रंग के वस्त्र धारण करने चाहिए। मैं आपको बोलूंगा, आप काले नहीं नीले रंग का वस्त्र धारण करें। इसके साथ ही यदि आप भगवान शनि को प्रसन्न करना चाहते हैं तो पीपल के नीचे हर शनिवार को सरसों के तेल का एक दिया अवश्य जलाएं। ऐसा करने से आपका भाग आपका साथ देने लगता है। आटे की गोलियां, ये काफी महत्वपूर्ण है। प्रतिदिन नहीं तो कम से कम मंगलवार और शनिवार को आटे की गोलियां बना करके मछलियों को खिलाएं। ऐसा करने से आपके जीवन में शनि, राहु, केतु का जो अशुभ प्रभाव होता है वो नहीं पड़ेगा। साथ ही आपका भाग्य भी आपका साथ देगा। रोटी के उपाय। प्रतिदिन सुबह खाना बनाने समय पहली रोटी गाय के लिए निकाल दें और शाम को खाना बनाते समय आखिरी रोटी कुत्ते के लिए निकाल दें। अब इसे गाय एवं कुत्ते को खिलाएं। ऐसा करने से आपका भाग उदय होगा और आपके शत्रु भी हार जाएंगे। और जब आप मेहनत करेंगे तो मेहनत के साथ साथ जब आप ये उपाय करते हैं तो आपका भाग भी आपके साथ होता है। और जब कर्म और भाग्य एक साथ होंगे तो सफलता आपको मिलना ही मिलना है, इसकी हंड्रेड परसेंट गारंटी है। तो आज मैंने आपको बताया कि परिश्रम, मेहनत और कोशिश करने के बावजूद भी अगर आपको सफलता नहीं मिल पा रही है तो क्या खास उपाय करके आप अपने भाग्य को अपने पक्ष में कर सकते हैं ताकि सफलता आपको हाथ लग जाए। आज के बस, बस इतना ही। धन्यवाद।